Welcome to Mastermind Of GK. एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of GK में। फ्रेंड्स, जैसा कि सभी को पता है कि बिहार पुलिस फायरमैन का जो वैकेंसी आई हुई है कितना 2380 पदों के लिए, उसका है जो कल लास्ट डेट है कितना 25/3/2021। फॉर्म फिलअप करने का लास्ट डेट है, तो जो कैंडिडेट नहीं भरे हैं वो फॉर्म को भर दे फ्रेंड्स, कल लास्ट डेट है, ठीक है। कोशिश करें आज ही फॉर्म को अप्लाई कर दे जो नहीं किए हैं। जी मैंने वादा किया था आप लोग से फ्रेंड्स कि आज से है जो आपका बिहार पुलिस फायरमैन की तैयारी करवाई जाएगी, तो मैं अपने वादे के मुताबिक फ्रेंड्स फिर से मैं हाजिर हूँ। रिक्वेस्ट करूँगा फ्रेंड्स कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दें ताकि महत्वपूर्ण वीडियो का नोटिफिकेशन समय से मिलता रहे। देखिए फ्रेंड्स, हम लोग को क्या, हम लोग को कर्म करना है, मेहनत करना है, मेहनत करते रहिए फ्रेंड्स, आपका मेहनत एक दिन जरूर रंग लाएगी। देखिए एक स्टूडेंट ने भी कमेंट करके बोला था कि देखिए किसी चीज़ का मिलना या ना मिलना, या तो नौकरी का मिलना या ना मिलना तो मुकद्दर की बात है, पर हम कोशिश भी ना करें ये तो गलत बात है। तो हम कोशिश तो हम लोग को ज़रूर करना है। बाकी फ्रेंड्स टिट फॉर टैट रहिए, जैसे को तैसा, जैसा माहौल रहेगा उस हिसाब से करना है, लेकिन पढ़ाई में कमज़ोर नहीं रहना है, ठीक है फ्रेंड्स। आपका बेसिक जो मजबूत होना चाहिए, नॉलेज रहेगा न, क्योंकि फ्रेंड्स नकल करने के लिए अकल की ज़रूरत होती है, तो आपका बेस मजबूत रहेगा फ्रेंड्स। तो देखिए हो हंगामा हो रहा है, ऐसा नहीं कि सभी का क्वेश्चन वायरल होता ही रहेगा। अगर होता है फ्रेंड्स तो जिस तरह से सभी कर रहा है उस तरह से भी अभी डिजिटल ज़माना है, हम लोग भी सपोर्ट में रहेंगे। ऐसे तो मैं इसका हमेशा विरोध रहता हूँ फ्रेंड्स कि जो भी एग्जाम हो रियल हो, लेकिन फ्रेंड्स क्या करिएगा जब सिस्टम ही भ्रष्ट है और सभी कोई फ़ायदा उठा रहा है तो आप क्यों पीछे रहिएगा। लेकिन इसके लिए है, ये भी है फ्रेंड्स, अभी मैंने जो शायरी बताया और एक स्टूडेंट ने भी कमेंट करके बताए थे कि जॉब का मिलना ना मिलना तो मुकद्दर की बात है, पर हम लोग कोशिश भी ना करें, ये बिल्कुल गलत बात है, ये 100% गलत बात है। तो पढ़ाई पे विशेष ध्यान दीजिए फ्रेंड्स, मेरिट कभी बेकार नहीं जाएगी। एसएससी का है, रेलवे का है, बहुत है, तो उसके लिए मन ना छोटा करें कि क्वेश्चन आउट होता है, ऐसा होता है, ठीक है, उस पर भी विशेष ध्यान मत दे, आप पढ़ाई करते रहें। तो चलिए आज हम लोग देखने वाले हैं फ्रेंड्स, क्या शुरू कर रहे हैं आज से क्लास। तो आज हम लोग देखेंगे आपका 15 दिसंबर 2013 का जो बिहार पुलिस का फायरमैन का एग्जाम हुआ था उसका सॉल्व पेपर देखेंगे, देखेंगे किस टाइप का प्रश्न आपको पूछा गया था। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं फटाफट फ्रेंड्स, देखिए देखते चलिएगा। उसके बाद आपको कंटिन्यू क्लास आपको मिलेगा इस चैनल पे। पहला सवाल देखिए, चलिए फ्रेंड्स तो पहला सवाल को देखते हैं। पहला सवाल आपका है, प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं का नारा किस घटना का परिणाम है? राइट आंसर होगा option number C, stamp act. अभी स्टाम्प एक्ट कब पारित हुआ था फ्रेंड्स और किसने पारित किया था, थोड़ा सा इसके बारे में डिटेल देख लें तो ज़्यादा बेटर होगा। कह रहा फ्रेंड्स स्टाम्प एक्ट से संबंधित है। तो देखिए ये 1765 ईस्वी में जॉर्ज ग्रेनविल के समय में ब्रिटेन के संसद, ब्रिटेन के संसद ने स्टाम्प एक्ट पारित किया था। और इस एक्ट के तहत क्या होता था, अंतर्गत जो भी उपनिवेश थे सभी को व्यापारिक सौदों पर क्या होता था, कर देना पड़ता था।
इसी एक्ट के विरुद्ध में, स्टॉम्प एक्ट के विरुद्ध में ही अमेरिका के उपनिवासी, ठीक है, अमेरिकी जो उपनिवेशवासियों थे वो लोग हैं जो नारा दिए थे, नारा को बुलंद किया था कि प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं। अब इससे सवाल देखिए कहाँ कहाँ से बनता है, थोड़ा सा वक्त दें। सवाल यहाँ से बनता है कि आपका जो ये नारा है प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं, किससे संबंधित है? तो आपका अमेरिका के स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित है और खास किसके किसके विरुद्ध दिया गया था? तो ये स्टॉम्प एक्ट के विरुद्ध दिया गया था। दो सवाल हो गया। एक सवाल पूछा जाता है बोस्टन टी पार्टी की, तो Boston tea Boston tea party की घटना हुआ था 16 दिसंबर कितना 1773 ईस्वी में, ठीक है, 1773 ईस्वी में अमेरिका में ये घटना घटी थी। और यह घटना है जो क्या किया था, ब्रिटेन के खिलाफ विद्रोह का भावना को जागृत किया था, ठीक है ना, यानी कि जो बोस्टन टी की पार्टी है जो ब्रिटेन के खिलाफ क्या किया था, विद्रोह को और भड़का दिया था। ये भी पूछा जाता है फ्रेंड्स, ठीक है, तो इसको भी आप लोग याद रखिएगा कि बोस्टन टी की पार्टी घटना सोलह दिसंबर सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में हुई थी। और अमेरिका स्वतंत्र कब हुआ था फ्रेंड्स? तो आपका सत्रह सौ कितना छिहत्तर ईस्वी में ये स्वतंत्र हुआ था अमेरिका। चलिए तो समझ गए होंगे। सवाल नंबर दो को देखिए, जालियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ हुआ था? तो ये आपका अमृतसर में हुआ था, ठीक है, अमृतसर में हुआ था। तेरह अप्रैल कितना उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को हुआ था। और इस हत्याकांड का जो जिम्मेदार था कौन था? जनरल डायर था। इन्होंने जनरल डायर नहीं है जो फ्रेंड्स आपका गोली चलाने का आदेश दिया था। तो इसका सवाल पूछा जाता है, ये भी याद रखें। तो देखिए इस टाइप का सवाल उस टाइम में पूछा गया था। अब है फ्रेंड्स भारत एक क्या है? तो धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है ना। तीन नंबर सवाल का क्या होगा? तीन नंबर सवाल का right answer option number A हो जाएगा। सवाल नंबर चार को देखिए, कह रहा है कि भारत में दलविहीन स्वतंत्र दलविहीन जनतंत्र की परिकल्पना किसने प्रस्तावित की थी? चार नंबर सवाल का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी आपका जयप्रकाश नारायण है। भारत में दल विहीन जनतंत्र की परिकल्पना किसने प्रस्तावित की थी? तो जयप्रकाश नारायण इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर पाँच को देखिए, भारत के किस प्रधानमंत्री ने श्रीलंका में भारतीय शांति सेना भेजी थी? पाँच का correct answer option number C Rajiv Gandhi ने भेजी थी। सवाल नंबर छः को देखिए, इनमें से राष्ट्रीय राजनीतिक दल कौन है? छः का करेक्ट आंसर होगा friends option number C Communist Party of India, ये जो राष्ट्रीय राजनीतिक दल है, बाकी जो नहीं है। अगला सवाल को देखिए, सात नंबर सवाल पूछा गया था कि लोकतंत्र जनता का, जनता के लिए जनता के द्वारा है, यह किसने कहा था? बहुत ही फेमस है, अब्राहम लिंकन ने कहा था ना। सात का correct answer option number D हो जाएगा, अब्राहम लिंकन ने ऐसा कहा था। सवाल नंबर आठ को देखिए, संघवाद का अर्थ क्या होता है? आठ का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, संघ और राज्य के बीच सत्ता का विकेंद्रीकरण। ठीक है, संघवाद का अर्थ क्या होता है? संघ और राज्य के बीच सत्ता का विकेंद्रीकरण, यही संघवाद का अर्थ होता है। नौ नंबर सवाल को देखिए, राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी का उद्देश्य क्या नहीं है? नौ नंबर सवाल का correct answer option number C, शिक्षा सिर्फ उनके लिए है जो इसमें रुचि रखते हैं, ये आपका बिल्कुल गलत लग रहा है, ठीक है, इसे पढ़ने से पता चल रहा है। बाकी देखिए, राष्ट्र के विकास के लिए उच्च स्तर की शिक्षा एकमात्र मार्ग है, बिल्कुल सही है। शिक्षा समाजवाद, धर्मनिरपेक्षता और लोकतंत्र को मजबूत बनाती है, ये भी सही है। पिछड़े वर्गों के लिए शिक्षा की सही व्यवस्था होनी चाहिए, ये भी सही है। तो नौ का right answer option number C होगा। तो देखिए आपका बिहार पुलिस फायरमैन में दो हज़ार आपका तेरह में पूछा हुआ सवाल है, ठीक है फ्रेंड्स, हम लोग देख रहे हैं तेरह में ये पूछा हुआ सवाल है, तो उस समय इस टाइप का प्रश्न पूछा जाता था। अब भी है जो प्रश्न का लेवल जो अभी तो क्या फ्रेंड्स कर दिया गया है, टेंथ लेवल का कर दिया है, तो टेंथ लेवल में रहेगा फ्रेंड्स। तो देख ले पूरा पैटर्न को आप लोग देख लें किस टाइप का सवाल पहले पूछा जा रहा था, लेकिन अब अब क्या है फ्रेंड्स, थोड़ा सा क्वेश्चन को मॉडरेट किया जाएगा, मतलब क्वेश्चन इतना मतलब सिंपल वे में नहीं पूछा जाएगा, उसको थोड़ा घुमाया फिराया जाएगा, लेकिन जब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा तो आप उसको बना सकते हैं। सवाल नंबर दस को देखिए, कह रहा है कि लोकतंत्र को सफल बनाने के लिए क्या करना चाहिए। दस का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर एक दो चार, यानी बेरोजगारों को रोजगार देना चाहिए, दो में लोगों को मतदान का अधिकार होना चाहिए, और चार में नागरिक को ईमानदार और उत्तरदायी होना चाहिए, ठीक है, यानी कि लोकतंत्र को सफल बनाने के लिए। तो सवाल नंबर दस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर एक दो चार, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए सवाल नंबर ग्यारह को देखिए। सवाल नंबर ग्यारह है, नस्लवाद का अर्थ क्या होता है। तो आपका ग्यारह नंबर सवाल का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए रंग भेद होता है। नस्लवाद का अर्थ क्या होता है, रंग भेद होता है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। सवाल नंबर बारह को देखिए, बारह नंबर सवाल है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर निम्नलिखित में से किसके साथ किसके साथ संबंधित नहीं थे। बारह का right answer option number C होगा, राज्य पुनर्गठन आयोग से संबंधित नहीं थे, बाकी शेड्यूल कास्ट ऑफ फेडरेशन से संबंधित थे, बौद्ध धर्म में भी संबंधित थे और संविधान निर्माण प्रक्रिया से भी संबंधित थे। चलिए सवाल नंबर तेरह को देखते हैं कि महिलाओं के मताधिकार से संबंधित सफरागेट्स मूवमेंट किस देश में चलाया गया था। अच्छा सवाल है। तो तेरह का जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ग्रेट ब्रिटेन में चलाया गया था। महिलाओं के मताधिकार से संबंधित सरफा, ठीक है, सफरा सफरागेट्स मूवमेंट किस देश में चलाया गया था। Right answer option number A हो जाएगा आपका ग्रेट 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 ब्रिटेन से। सवाल नंबर चौदह को देखिए, चौदह नंबर सवाल आपका राज्यसभा में सदस्य का कार्यकाल कितना होता है, ये सभी जानते होंगे, छः वर्ष के लिए होता है। पंद्रह नंबर सवाल को देखिए, पंचायत समिति के सदस्य अक्सर वर्ष के लिए चुने जाते हैं, तो पाँच वर्ष के चुने जाते हैं ना। Right answer option number B हो जाएगा। फ्रांस में आतंक का राज किसके शासनकाल को कहा जाता है। सोलह नंबर सवाल का राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, लुइस सोलहवां के शासनकाल को आतंक का राज कहा जाता था। ये फ्रांस की क्रांति भी हुआ था आपका सत्रह सौ नवासी ईस्वी में, तो यही लुइस सोलहवां के शासनकाल में आपका हुआ था फ्रेंड्स, याद रखिएगा। स्वतंत्रता और बंधुत्व का नारा भी आपका फ्रांसीसी क्रांति का ही दिन है। जिस तरह से आज आपका पहला सवाल पूछा गया था, प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं, किससे संबंध, कौन, किस देश से संबंधित है, किस देश का नारा है, किस स्वतंत्रता संग्राम का नारा है, तो अमेरिका का है। उसी तरह से फ्रेंड्स आपका बंधुत्व हो गया, स्वतंत्रता हो गया, इससे संबंधित नारा फ्रांस से ही है।
तो याद रखिएगा ये भी। तो सवाल नंबर सत्रह का जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा फ्रेंड्स आपका पाँच वर्ष हो जाएगा और सोलह का राइट आंसर हो गया लुइस सोलहवा हो गया। सवाल नंबर सत्रह को देखिए, गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर होने वाला वर्ष कब है? सत्रह नंबर सवाल का जो राइट आंसर होगा क्या उन्नीस सौ इकतीस में होगा। गांधी और इरविन के बीच समझौता कब हुआ था? तो उन्नीस सौ इकतीस हुआ था। इस समझौते से क्या फ्रेंड्स, इस समझौते के चलते ही जो गांधी जी ने क्या किया था, सविनय अवज्ञा आंदोलन को स्थगित कर दिया था, ठीक है, समाप्त कर दिया था। परंतु क्या है, ब्रिटिश सरकार ने इसे समझौते का उल्लंघन करना शुरू कर दिया। फलस्वरूप क्या हुआ कि फिर पुनः जो सविनय अवज्ञा आंदोलन को शुरू करना पड़ा। याद रखिएगा आपका जो गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर होने वाला वर्ष क्या है, तो उन्नीस सौ इकतीस इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर अठारह को देखें, अठारह नंबर सवाल आपका, इनमें से कौन सा देश द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान धुरी राष्ट्र गण का सदस्य नहीं था? सवाल नंबर अठारह, तो सवाल नंबर अठारह का जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चीन है जो आपका द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान धुरी राष्ट्र गुट का सदस्य नहीं था। द्वितीय विश्व युद्ध कब हुआ था फ्रेंड्स आप लोगों को पता है, उन्नीस सौ उनचालीस में शुरू हुआ था, पैंतालीस तक चला था। तो इस टाइप का सवाल देखिए उसमें पूछा गया था, सिलेबस के अनुसार बहुत अच्छा सवाल पूछा गया था। अब है सवाल है फ्रेंड्स, इनमें से कौन राष्ट्र संघ का अंग नहीं है? उन्नीस नंबर सवाल, तो उन्नीस नंबर का आपका देखिए सभा तो है, परिषद भी है, सचिवालय। आपका विश्व स्वास्थ्य संगठन है जो आपका यूएनओ का राष्ट्र संघ का रहा है, सॉरी संयुक्त राष्ट्र संघ नहीं फ्रेंड्स कर रहा है। इनमें से कौन सा राष्ट्र संघ का अंग नहीं है? तो आपका सभा, सचिवालय, परिषद है, जबकि आपका विश्व स्वास्थ्य संगठन है जो राष्ट्र संघ का अंग नहीं है। उन्नीस नंबर सवाल का right answer option number D होगा। ये डब्ल्यू एच ओ देखिए फ्रेंड्स, इसकी स्थापना कब हुआ था आप लोग याद रखिएगा, उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में, ठीक है। उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में आपका डब्ल्यू एच ओ यानी कि विश्व, विश्व स्वास्थ्य संघ का स्थापना किया गया था। इसका मुख्यालय कहाँ पड़ता है? तो जिनेवा स्विट्जरलैंड में पड़ता है, ये भी याद रखिएगा। तो इनमें से कौन सा राष्ट्र संघ का अंग नहीं था? तो आपका विश्व स्वास्थ्य संघ या संगठन ये अंग नहीं था। इसका स्थापना भी उन्नीस सौ अड़तालीस में, ये भी याद रखिएगा। सवाल नंबर बीस को देखें, संयुक्त राष्ट्र संघ का चार्टर कहाँ तैयार हुआ था? तो सैन फ्रांसिस्को में हुआ था ना। ऑप्शन नंबर इसका जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा कि संयुक्त राष्ट्र का जो चार्टर कहाँ तैयार हुआ था? तो सैन फ्रांसिस्को में तैयार हुआ था। इक्कीस नंबर सवाल को देखिए, गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौट, लौटे थे? ये भी अच्छा सवाल है, इसे क्वेश्चन पूछा जाता है। तो गए थे कब फ्रेंड्स? अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में। गांधी जी अमेरिका कब गए थे? साउथ अफ्रीका कब गए? सॉरी साउथ अफ्रीका कब गए थे? तो अठारह सौ तिरानवे में गए थे। लौटे थे कब? तो उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में। और देखिए कितना तारीख को लौटे गए थे उसको भी याद रखिए, नौ जनवरी, कितना? नौ जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह में भारत लौटे थे फ्रेंड्स। यही कारण है कि प्रत्येक वर्ष है जो नौ जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है, ये भी याद रखिएगा। महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका से नौ जनवरी को जब लौटे थे तो वही उपलक्ष्य में प्रत्येक, प्रत्येक हर एक वर्ष फ्रेंड्स नौ जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है, ये भी याद रखिएगा। इसका राइट आंसर ये हो गया ऑप्शन नंबर सी हो गया। सवाल नंबर बाईस को देखिए, सवाल नंबर बाईस आपका है, कि इनमें से कौन सी घटना द्वितीय विश्व युद्ध का परिणाम नहीं है? बाईस का correct answer option number C हो जाएगा, राष्ट्र संघ की स्थापना। ये राष्ट्र संघ की स्थापना जो प्रथम विश्व युद्ध का परिणाम था, ठीक है। ये द्वितीय विश्व युद्ध का रहा, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में राष्ट्र संघ की स्थापना नहीं हुआ था, क्या हुआ था? संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुआ था। तो इसका करेक्ट आंसर बाईस का हो जाएगा सी। ये देखिए आपका पूछा गया था आपका बिहार पुलिस में एग्जाम में कि राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुआ था, तो दस जनवरी याद रखिएगा, दस कितना, दस जनवरी उन्नीस सौ बीस ईस्वी में आपका राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी। और द्वितीय विश्व युद्ध के बाद में जो हुआ था संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना, वो चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस में हुआ था, तो ये भी याद रखिएगा। तो बाईस नंबर सवाल का correct answer option number C होगा। देखिए इस टाइप का सवाल पूछा गया था फ्रेंड्स, बहुत अच्छा सवाल पूछा गया था, मतलब बिल्कुल सिलेबस के अनुसार पूछा गया था। तेईस नंबर सवाल को देखिए कि मानव और नागरिकों के अधिकार के घोषणा पत्र के बारे में क्या गलत है, तो इसका correct answer option number B होगा। इसमें स्वतंत्रता, समानता तथा बंधुत्व को अपनाया गया, ठीक है। तो कह रहा है इसमें बारे में क्या गलत है तेईस का, तो गलत इसमें क्या हो जाएगा आपका क्या, ऑप्शन नंबर बी है जो इसका गलत है, ठीक है। कह रहा है मानव और नागरिकों के अधिकार के घोषणा पत्र के बारे में, तो देखिए इसमें पुरातन व्यवस्था का मृत्यु प्रमाण पत्र कहा जाता है, ये सही है। सभी वयस्कों को मताधिकार दिया गया, ये भी सही है। अपनी इच्छा अनुसार धर्म पालन करने का अधिकार, ये भी सही है। और ये बी नंबर है जो गलत है फ्रेंड्स की, इसमें स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व को अपनाया गया, ठीक है, ये गलत है। यही नारा आपका फ्रांस की क्रांति से स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व का नारा जो दिया गया था फ्रेंड्स सत्रह सौ नवासी में हुआ था, तो ये पूछा जाता है, तो याद रखिएगा। तो तेईस नंबर सवाल का right answer option number B होगा। सवाल नंबर चौबीस को देखें कि सुमेल सही सुमेलित कौन है, ठीक है, चौबीस का इसमें सही सुमेलित कौन है, तो गांधी युग ये आपका गलत है, मोपला विद्रोह ये भी गलत है। चौबीस नंबर सवाल का आपका सही ऑप्शन नंबर सी है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी में हुआ था फ्रेंड्स, ये बिल्कुल आप याद रखिएगा। और किसके दिया हुआ, किसके द्वारा हुआ था ये पूछा जाता है, तो इसका जो संस्थापक थे केशव बलिराम हेडग हेडगेवार, ठीक है, केशव बलिराम हेडगेवार के द्वारा आपका उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी में आपका राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ की स्थापना हुई थी। ये क्वेश्चन भी याद रखिएगा, पूछा जाता है, ठीक है। और इसका जो उद्देश्य था फ्रेंड्स, जब को आरएसएस का जो उद्देश्य था, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के मुख्य उद्देश्य क्या था, तो ये हिंदू पुरुषों के चरित्र निर्माण के माध्यम से क्या करता था, हिंदू समाज को संगठित करना था, ठीक है, हिंदू से संबंधित ये संस्था था। तो याद रखिएगा हेडगेवार ने उन्नीस सौ पच्चीस में इसकी स्थापना किया था, तो सुमेलित करा था, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। हाँ फ्रेंड्स, सवाल नंबर पच्चीस को देखें, औरंगजेब की मृत्यु के पश्चात किस नेता का के नेतृत्व में जाट काफ़ी शक्तिशाली हुए थे? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, चूड़ामन के कारण। औरंगजेब की मृत्यु कब हुई थी? तो सत्रह सौ सात ईस्वी में। जब औरंगजेब की मृत्यु सत्रह सौ सात ईस्वी में हो गया था, उसके पश्चात में क्या हुआ था फ्रेंड्स, जाट, उसके पश्चात में जाट लोग हैं जो चूड़ामन के, ठीक है, किसके, चूड़ामन के नेतृत्व में संगठित हुआ था, ये भी याद रखिएगा। और चूड़ामन के बाद में क्या हुआ था, उसके बाद में आया था सूरजमल, ठीक है, सूरजमल जाटों का नेता बना था। चूड़ामन के बाद में आपका सूरजमल, नाम सुनेंगे, जाटों का नेता बना था फ्रेंड्स, जिसे जाटों का अफलातून भी कहा जाता है। आज से याद रखिएगा, ये भी पूछा जाता है कि जाटों का अफलातून किसे कहा जाता है, तो सूरजमल को कहा जाता है। यहाँ सवाल था कि औरंगजेब की जब मृत्यु हुई थी तो इसका नेतृत्व, जाट का नेतृत्व कौन किया था, तो चूड़ामन ने किया था। Option number C correct answer होगा। और अब क्या बताया, जाटों का अफलातून किसे कहा जाता है, तो सूरजमल को कहा जाता है, ये भी याद रखिएगा। छब्बीस नंबर सवाल पूछा गया था आपका कि पेशावर एवं काबुल किस माध्यम से एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, तो कौन सा दर्रा पूछ रहा है फ्रेंड्स, तो आपका खैबर दर्रा ना, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा छब्बीस का, खैबर दर्रा से जुड़ा हुआ है। बस सवाल नंबर सत्ताईस को देखें, फर वनस्पति निम्नलिखित में से किससे संबंधित है, सत्ताईस नंबर सवाल का करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स, ये अल्पाइन वन का है, ठीक है। सत्ताईस का करेक्ट आंसर होगा अल्पाइन वन। ये जो फर वनस्पति है कहाँ पाया जाता है, अल्पाइन वन में पाया जाता है। नाथुला दर्रा का किस राज्य में, सिक्किम में, अट्ठाईस का ये राइट आंसर होगा। उनतीस नंबर वनस्पति जो विषुवतीय रेखीय वनों से संबंधित नहीं है वह क्या कहलाता है, तो देखिए आपका विषुवतीय विषुवतीय वनों से संबंधित नहीं है तो आपका महोगनी, रोजवुड, इसका right answer option number C होगा। उनतीस का right answer option number C हो जाएगा, क्योंकि फ्रेंड्स जो अकेसिया है ना, अकेसिया जो विषुवत रेखीय वनस्पति नहीं है, यह है जो कैसा है तो रेगिस्तान में पाया जाता है। अकेसिया है जो रेगिस्तानी वनस्पति है, न कि आपका वनस विषुवत रेखीय वनस्पति वनों से संबंधित है। बाकी महोगनी, रोजवुड, आयरनवुड ये सभी है जो आपका विषुवत रेखीय वनस्पति हैं, जबकि अकेसिया है जो क्या है ये पाया जाता है तो रेगिस्तान के वनस्पति है। तो उनतीस नंबर सवाल का correct answer option number C हो जाएगा। सवाल नंबर तीस को देखिए, नदी जो बिहार का शोक कहलाती है तो कोसी को बिहार का शोक कहा जाता है, सभी को जानते हैं। चंद्रमा का घूर्णन अवधि कितना है, तो कितना होता है, लगभग सत्ताईस दिन और आठ घंटा होता है, यानी कि ऑप्शन में दिया नहीं दिया, अट्ठाईस दिन के लगभग होता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो चंद्रमा का जो घूर्णन अवधि है जी कितना है, तो अट्ठाईस दिन है। अब देखिए चंद्रमा से संबंधित एक प्रश्न पूछा जाता है फ्रेंड्स, ठीक है, याद रखिएगा कि चंद्रमा की सतह और उसकी आंतरिक स्थिति का अध्ययन करने वाले विज्ञान को क्या कहते हैं। जो चंद्रमा है जो फ्रेंड्स, चंद्रमा क्या है, प्राकृतिक पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह है, जिसे जीवाश्म उपग्रह भी कहा, जिसे जीवाश्म ग्रह भी कहा जाता है चंद्रमा को। तो कह रहा है कि चंद्रमा की सतह और उसकी आंतरिक स्थिति का अध्ययन करने वाला विज्ञान को क्या कहते हैं फ्रेंड्स, तो सेलेनोलॉजी कहा जाता है। याद रखिए क्या कहा जाता है, सेलेनो, ठीक है, सेलेनोलॉजी, ये सवाल पूछा जाता है। सेलेनोलॉजी के अंतर्गत आपका चंद्रमा की सतह और उसकी आंतरिक स्थिति का अध्ययन किया जाता है। और चंद्रमा पर क्या होता है फ्रेंड्स, इस पर एक धूल का मैदान होता है जिसे क्या कहते हैं हम लोग, शांति सागर कहते हैं। और ये शांति सागर होता है जो चंद्रमा के पिछला भाग होता है। तो देखिए इससे संबंधित बहुत सारे प्रश्न देखिए, प्रश्न देखिए फ्रेंड्स, क्या हम लोग अभी कि जीवाश्म ग्रह ग्रह किसे कहा जाता है, तो चंद्रमा को कहा जाता है। यहाँ सवाल था चंद्रमा का घूर्णन अवधि कितना है, तो सत्ताईस दिन आठ घंटा होता है, लगभग अट्ठाईस दिन के, ऑप्शन नंबर बीस हो जाएगा ऑप्शन के हिसाब से। सवाल नंबर बत्तीस को देखें, सवाल नंबर बत्तीस आपका है, सवाल नंबर बत्तीस क्या है फ्रेंड्स, कि तमिलनाडु में शीतकालीन वर्षा का कारण क्या है? बत्तीस नंबर सवाल, बत्तीस नंबर जो आपका सवाल है इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, उत्तर पूर्व मानसून से होता है। तैंतीस नंबर, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो तैंतीस नंबर सवाल का जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? गोदावरी नदी। तैंतीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा गोदावरी नदी। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी गोदावरी नदी है, जिसे क्या दक्षिण का, दक्षिण के गंगा, दक्षिण गंगा के नाम से भी जाना जाता है ना, दक्षिण गंगा गोदावरी को कहा जाता है। तैंतीस का राइट आंसर सी हो गया। सवाल नंबर चौंतीस को देखिए, वर्ष जिसमें प्रथम पृथ्वी सम्मेलन आयोजित हुआ था। अच्छा सवाल है, प्रथम पृथ्वी सम्मेलन का आयोजन आपका वर्ष उन्नीस सौ बानवे में हुआ था, ठीक है। और ये कहाँ हुआ था फ्रेंड्स? तो प्रथम पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में रियो डे जेनेरियो में हुआ था। ये रियो डे जेनेरियो जो कहाँ पड़ता है? तो ब्राजील में पड़ता था, ये भी याद रखिएगा। अच्छा सवाल है, कहीं भी पूछा जा सकता है। प्रथम प्रथम पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे में ब्राजील के रियो डे जेनेरियो में हुआ था। पैंतीस नंबर सवाल को देखें कि आपका भारत में रेल मंडलों की वर्तमान संख्या कितना, तो पहले सोलह था, अब बढ़ गया है ना फ्रेंड्स, यानी कितना हो जाएगा अब टोटल सत्रह हो जाएगा ना, तो इसमें ऑप्शन नहीं दिया, पहले का क्वेश्चन है, ठीक है, तभी कितना है सत्रह है ना, तो इसको आप लोग कमेंट करके बताइएगा फ्रेंड्स अभी कितना है भारत में रेल मंडलों की टोटल संख्या कितना है। चलिए सवाल नंबर छत्तीस को देखते हैं। सवाल नंबर छत्तीस है कि राउरकेला लौह इस लौह एवं इस्पात संयंत्र जिस राज्य में अवस्थित है वह है। देखिए इससे संबंधित कितना प्रश्न पूछा जाता है, सबको कॉन्सेप्ट क्लियर रखें। तो ये राउरकेला है जो आपका कहाँ पड़ता है? उड़ीसा में पड़ता है। सवाल नंबर छत्तीस का जो आपका करेक्ट आंसर हो जाए हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ये राउरकेला है जो किस देश के सहायता से बना था, ये भी आप लोग याद रखिएगा। राउरकेला लौह एवं इस्पात संयंत्र है जो उड़ीसा राज्य में स्थित है और यह संयंत्र जर्मनी के सहयोग से निर्मित किया गया था, जबकि भिलाई, बोकारो ये है सभी जो रूस रूस की सहायता से हुआ था, ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिएगा। देखिए राउरकेला लौह इस्पात है जो आपका उड़ीसा में है, जर्मनी की सहायता से बनाया गया था। बोकारो भिलाई आपका रूस की सहायता से और दुर्गापुर है जो ब्रिटेन की सहायता से बनाया गया था। सवाल नंबर सैंतीस को देखें, भारतीय राज्य जिससे होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती हुआ है, ये देखिए अच्छा सवाल है सैंतीस का राइट आंसर होगा आपका बिहार, ठीक है, बिहार से होकर करके आपका कर्क रेखा नहीं गुजरती है। फिर गमछा झारो मित्रों पर सबको पता होगा, उसी पे आपका ट्रिक बैठा हुआ है। सैंतीस नंबर सवाल का राइट आंसर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, बिहार से होकर के नहीं गुजरती है, सैंतीस का ए। चलिए अड़तीस नंबर सवाल को देखते हैं। अड़तीस नंबर सवाल है, कारक जो जलवायु को प्रभावित नहीं करता है वह है, तो कौन सा कारक है जो जलवायु को प्रभावित नहीं करता? अट्ठाईस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, पृथ्वी की परिभ्रमण गति, ठीक है। अड़तीस का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, कह रहा है कि कारक जो जलवायु को प्रभावित नहीं करता है, तो आपका जो पृथ्वी का परिभ्रमण गति है फ्रेंड्स वो जलवायु को प्रभावित नहीं, जबकि अक्षांश पृथ्वी की परिक्रमण गति ये भी और समुद्र से दूरी ये भी करता है। फिर देखिए परिक्रमण गति और परिभ्रमण गति में थोड़ा सा कंफ्यूज होता है, आप लोग कॉन्सेप्ट क्लियर रखें।
पृथ्वी जो अपने जब धुरी पर घूरती है फिर तो परिभ्रमण हो गया, घूर्णन हो गया, घूर्णन गति हो, कहीं कहीं पे घूर्णन देगा तो घूर्णन गति के कारण है जो क्या है जलवायु नहीं प्रभावित होता है। जबकि पृथ्वी का परिक्रमण गति जो सूर्य के चारों ओर घूमता है तो उससे प्रभावित होता है जलवायु, अक्षांश से भी प्रभावित होता है, समुद्र की दूरी से भी प्रभावित होता है। तो इस दोनों में फर्क को समझिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। परिभ्रमण गति और परिक्रमण गति में आपका अंतर होता है, इसलिए याद रखें। देखिए परिक्रमण गति जब सूर्य है जो पृथ्वी के चारों ओर घूमेगा तो परिक्रमण गति हो जाएगा, और ये परिभ्रमण हो गया यानी घूर्णन गति हो गया जो पृथ्वी अपने धुरी पर घूरती है। अच्छा सवाल है। इसी तरह से मॉडरेट करके सवाल पूछा जाता है, कारक जो जलवायु को प्रभावित नहीं करता है, तो आपका right answer option number D हो जाएगा। सवाल नंबर उनचालीस को देखिए कि भारत में लिंगानुपात कितना है, तो दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार कितना नौ सौ तैंतालीस था ना, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। चालीस नंबर सवाल देखिए, हिंदी से सवाल कैसा पूछा गया था आपका फायरमैन में, यह घर मेरा है और वह तुम्हारा है, रेखांकित शब्द क्या है, यह क्या है, यह घर क्या है, तो ये यह घर यानी कि यह हो जाएगा आपका सार्वजनिक विशेषण ना, ऑप्शन नंबर चालीस का right answer option number C हो जाएगा, सार्वजनिक विशेषण है। शांति से बैठकर अपना कार्य कीजिए में रेखांकित शब्द किस क्रिया विशेषण के प्रकार है। इकतालीस का जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी, शांति से बैठकर, देखिए कह रहा है शांति से माने सभ्य रूप से बैठकर करके यानी रीतिवाचक हो रहा है, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा इकतालीस का। बयालीस नंबर सवाल को देखें कि निम्नलिखित वाक्यों में रेखांकित क्रिया विशेषण शब्दों के भेदों का सही विकल्प चुनकर लिखें। तुम जितना खाओगे उतना ही ताकतवर बनोगे। बयालीस का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, परिणामवाचक क्रिया विशेषण का बोध हो रहा है, ठीक है। तो चलिए इसी तरह से हिंदी से देखिए सवाल पूछा जाएगा। अगला सवाल आपका है सही उत्तर को छाटें। सैनागर, कातर, हिमालय संरचना के आधार पर क्रमशः इसमें से परिचय क्या है। तैंतालीस का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी है आपका जो फ्रेंड्स सैनागर, ठीक है, सैनागर है जो यौगिक शब्द है, कातर है जो क्या है रूढ़ शब्द है, और हिमालय है जो क्या है योग रूढ़ शब्द है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। अगला सवाल आपका सवाल नंबर चौवालीस को देखिए फ्रेंड्स, समास से प्रश्न पूछा है बहुव्रीहि समास में क्या होता है। तो पहले भी बताया हूँ फ्रेंड्स कि बहुव्रीहि समास में न तो पहला पद प्रधान होता है ना दूसरा होता है, इसका तीसरा पद प्रधान होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। जो बहुव्रीहि समास में क्या होता है, ना तो पहला पद प्रधान होता है और ना दूसरा पद प्रधान होता है, अपितु ये आपका तीसरा पद प्रधान होता है, यानी कि तीसरे किसी विशेष का अर्थ बोध करता है, जैसे दशानन, गजानन, ठीक है, दशानन कहें अर्थात में रावण हो गए, लंबोदर कहें अर्थात गणेश जी होंगे, ठीक है। तो ये सभी जो उदाहरण है बहुव्रीहि समास का उदाहरण है, याद रखिएगा, इसमें कोई पहला पद या दूसरा पद प्रधान नहीं होता है। अगला सवाल देखिए फ्रेंड्स कर रहा है पाठशाला, पाठशाला बराबर क्या है, पाठशाला, ठीक है, पाठशाला, यहाँ पर भी पाठशाला है, इसको मेल से बनाए तो इसको क्या कहिएगा, इसको क्या कहिएगा। देखिए ये सब क्वेश्चन थोड़ा सा कंफ्यूज होने वाला है, इसको बहुत सारे लोग संधि मार देते हैं, संधि इसका गलत हो जाएगा। पाठशाला में क्या यह एक संयोग है, क्या फ्रेंड्स यह एक संयोग है, क्योंकि संधि में जब दो या दो से जब दो पद आपस में जुड़ते हैं तो उनसे उनमें विकार सहित मेल होता है, ठीक है, उसमें आपका विकार, विकार सहित मेल होता है, तभी उसको हम संधि कहेंगे। ऐसे है तो आपका संयोग है। जैसे में देव जोड़ इंद्र करिए, ठीक है फ्रेंड्स, देव जोड़ करिए इंद्र, ठीक है, हम लोग क्या कर रहे हैं, देव जोड़ इंद्र, तो इसका क्या हो जाएगा आपका, देवेंद्र हो जाएगा। तो इसमें विकार सहित चेंजिंग होता है, ठीक है, तो इस पर, इस बात पर ध्यान दीजिएगा। इसमें देखिए पाठशाला, यहाँ पर यहाँ पर कुछ फर्क पड़ा है, पाठ ज्यों के त्यों लिखा हुआ है, शाला लिखा हुआ है। तो इस टाइप से अगर सवाल आए तो क्या हो, संयोग के अंतर्गत आएगा, ना कि संधि के अंतर्गत आएगा। पैंतालीस नंबर सवाल का राइट आंसर हो गया फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर डी हो गया। अब सवाल नंबर छियालीस को देखें, सवाल नंबर छियालीस को देखें फ्रेंड्स क्या है, शुद्ध वाक्य को छाटे, हिंदी से ही है। तो छियालीस नंबर सवाल का राइट आंसर ऑप्शन नंबर मेरे दोस्त के पिताजी तंबाकू के पुराने व्यापारी हैं, ये है जो आपका सही हो जाएगा। मेरे पुराने दोस्त के पिताजी, ये गलत है, मेरे दोस्त के पुराने पिताजी नहीं, मेरे दोस्त के पिताजी पुराने, देखिए पढ़ने से ही पता चल जाता है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। सवाल नंबर सैंतालीस को देखें कि निम्नलिखित में से कौन शरीर में विटामिन डी बनाता है, तो सभी को पता है फ्रेंड्स की जब सूर्य के धूप से विटामिन डी हम लोग ग्रहण करते हैं तो हमारा त्वचा बनाता है ना, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। सवाल नंबर सैंतालीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। कौन निम्नलिखित में से कौन शरीर में विटामिन डी बनाता है, तो त्वचा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है फ्रेंड्स, इसे आपका रिकेट्स रोग होता है ना, सूखा रोग जिसे कहते हैं, हड्डियों से संबंधित रोग होता है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। विटामिन डी की कमी से रिकेट्स रोग, हड्डियों से संबंधित रोग, सूखा रोग भी कहते हैं उसे। सैंतालीस अड़तालीस नंबर सवाल है, वर्ष 2014 का फुटबॉल विश्व कप होगा। देखिए तेरह का प्रश्न है तो चौदह में करंट अफेयर से आपको पूछा था, तो ब्राजील में हुआ था फ्रेंड्स, ठीक है, 2014 में आपका कहाँ हुआ था, ब्राजील में हुआ था। अड़तालीस का राइट आंसर हो जाएगा, अड़तालीस का बी हो जाएगा। चलिए सवाल नंबर उनचास को देख, कंगारू कहाँ का मुख्य पशु है, ऑस्ट्रेलिया, करेक्ट आंसर होगा। संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है, अभी मैंने बताया चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को स्थापना हुआ था, तो संयुक्त राष्ट्र संघ दिवस कब मनाया जाता है, तो चौबीस अक्टूबर को मनाया जाता है। यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ है, देखिए पहले बार बहुत बार बता चुका हूँ, यूनेस्को की स्थापना कब हुआ था, तो उन्नीस सौ उन्नीस सौ पैंतालीस में हुआ था। और यूनेस्को का जो मुख्यालय कहाँ पड़ता है, पेरिस में पड़ता है। और एक यूनिसेफ है फ्रेंड्स, यूनिसेफ की स्थापना कब हुआ था, तो उन्नीस सौ छियालीस में हुआ था, याद रखिएगा। और उसका है जो मुख्यालय कहाँ पड़ता है, न्यूयॉर्क में पड़ता है, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस और यूनिसेफ का मुख्यालय न्यूयॉर्क में। तो सब पहले बताया हुआ है, तो रिवीजन बहुत जरूरी है फ्रेंड्स, करीब करीब पढ़ा हुआ तो आप लोग का भी हर एक क्वेश्चन होता है, लेकिन उसका रिवीजन करना बहुत जरूरी है। रिवीजन नहीं करिएगा तो क्या माइंड से निकल जाता है। चलिए सवाल नंबर बावन को देखते हैं, संतोष ट्रॉफी किससे संबंधित है, सभी को पता है फुटबॉल से ना, बावन का right answer option number A होगा। सवाल नंबर तिरपन को देखिए, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था, तो लाल बहादुर शास्त्री तिरपन का right answer option number C हो जाएगा। अब देखिए यहाँ अंग्रेजी का सवाल है फ्रेंड्स, ठीक है, हिंदी का देखिए उसमें सवाल पूछा गया था। अब अंग्रेजी का सवाल देखें किस टाइप से पूछा गया था आपका 2013 में फायरमैन में। तिरपन नंबर चौवन नंबर सवाल से देखिए कर रहा है आपका कि fill in the blanks by choosing the right option, neither new years Eve nor Valentine days खाली स्थान, यहाँ पर क्या होगा, सिंगुलर वर्ब लेगा, ठीक है। Day is a national holiday in India. चौवन का right answer option number C होगा, इज यहाँ पर होगा फ्रेंड्स। अगला सवाल को देखते हैं, fill in the blanks by choosing the right option, either historical occasions और डिस्टिंग्विश्ड पर्सन्स, खाली स्थान, यहाँ पर आर भरा जाएगा। पचपन का राइट आंसर ऑप्शन नंबर यहाँ प्लूरल भर लेगा फ्रेंड्स। चलिए अगला सवाल को देखते हैं, छप्पन नंबर में आपका है कि choose the correct option to complete the following sentence, ठीक है। I bought all these books for for only Rs hundred seven hundred. देखिए यहाँ पर ऐसे ही बैठ जा रहा है फ्रेंड्स, आप लोग कभी देखते होंगे, कोई सुने होंगे कि करते हैं, कोई किताब खरीदता है अंग्रेजी में बोलता है तो कितना पैसा लगा, तो I bought all these books for कितना, ओनली सेवन हंड्रेड, यानी यहाँ पर फोर प्रीपोजिशन का प्रयोग होगा। छप्पन का right answer option number D हो जाएगा। सवाल नंबर संतावन को देखिए, संतावन है क्या friends, identif identify the word which is always used as singular, ठीक है। कौन में इस, इसका कौन सा ऐसा शब्द है जो हमेशा सिंगुलर यूज होता है फ्रेंड्स, तो इसका हो जाएगा आपका मिजल्स हो जाएगा, ठीक है। मिजल्स मतलब क्या होता है, खसरा होता है, याद रखिएगा, तो ये हमेशा सिंगुलर में फॉर्म में यूज होता है। संतावन नंबर सवाल का right answer option number C हो गया। सवाल नंबर अंठावन को देखिए क्या कर रहा है कि the young one of a goat is kid and that of hen is क्या कह रहा है, the young one of a goat is kid, यानी कह रहा है फ्रेंड्स का कि the young one of a goat is kid, यानी आपका बकरी के बच्चे को क्या कहते हैं फिर किड कहते हैं, ठीक है। And the of hen is, तो हेन यानी मुर्गी के बच्चे को क्या कहते हैं, तो उसे चूजा कहते हैं ना, बकरी के बच्चे को किड कहते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। मेमना कहते हैं ना, किड मतलब क्या होता है, मेमना, बकरी के बच्चे को मेमना कहते हैं, तो आपका मुर्गी के बच्चे को क्या चूज क्या कहते हैं, चूजा कहते हैं। चूजा का अंग्रेजी में क्या होता है, चिक होता है, याद रखिएगा C H I C K, chick मतलब क्या होता है, चूजा होता है। यही कह रहा है कि बकरी के बच्चे को जब मेमना कहेंगे, किड कहेंगे, तो मुर्गी के बच्चे को क्या कहेंगे, चिक, चिक यानी चूजा होता है। अंठावन नंबर सवाल हो गया फ्रेंड्स। उनसठ नंबर सवाल को देखें, उनसठ नंबर सवाल अंग्रेजी का सवाल है कि in the following sentence one word is underlined, choose the word which means most nearly the same as the underlined word. He did not know the he did not know that Ram Raman was a teacher's friend, ठीक है, टीचर्स फ्रेंड, ठीक है फ्रेंड्स। तो टीचर्स फ्रेंड इसका क्या होगा, इसका मतलब पूछा जा रहा है, तो इसका मतलब होता है नमक हराम होता है। ट्रेचर्स मतलब, ट्रेचर्स मतलब क्या होता है, नमक हराम होता है, नमक हराम होता है। तो इसका क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा, false and disloyal. He did not know that Raman was a treacherous, ठीक है, रमन ट्रेचर्स फ्रेंड यानी कि नकम नमक हराम दोस्त है। तो इसका जो करा है अर्थ क्या निकलेगा, तो फॉल्स एंड डिस डिस डिसलॉयल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। चलिए सवाल नंबर साठ को देखते हैं कि which one of the following pairs in incorrect. तो यहाँ पर देखिए रोस्टर, रोस्टर मतलब होता है मुर्गा, तो मुर्गा का मुर्गी होता है फ्रेंड्स, ठीक है, यानी उल्टा शब्द है, यहाँ होता है आपका पैट पैट्रियट मतलब मातृत्व, पितृत्व होता है तो इसका मातृत्व हो गया। इसमें जो कर रहा है इनकरेक्ट कौन है फ्रेंड्स, तो स्टैग, स्टैग का हिंड है, यानी कि अगला का पिछला, अगला का पिछला, सभी है जो विलोम शब्द है, ठीक है फ्रेंड्स। जैसे मुर्गी का मुर्गा, मुर्गा का मुर्गी, ठीक है, उसी से यहाँ पर मातृ पैतृत्व के मातृत्व, और यहाँ हो गया अगला का पिछला, लेकिन ये है जो आपका गलत सुमेलित है, इनकरेक्ट है। साठ नंबर सवाल का, साठ नंबर सवाल का क्या है आपका, बोअर, बोअर का डेम, ये है जो आपका गलत है। बोअर मतलब एक तरह से सुअर भी होता है इसका फ्रेंड्स, ठीक है, और डेम मतलब क्या होता है, बेगम होता है, यानी कि ये इसका अपोजिट नहीं है, यह सुमेलित नहीं है, कर, इनकरेक्ट है। अब चलिए इकसठ नंबर सवाल से देखते हैं। इकसठ नंबर सवाल आपका क्या है, भारत में खरीफ फसल का मौसम कब होता है? सभी जानते हैं जुलाई से ना, खरीफ फसल जुलाई से अक्टूबर तक होता है। इकसठ का right answer option number C हो जाएगा। और देखिए खरीफ फसल के अंतर्गत क्या क्या आता है, जैसे धान आ गया फ्रेंड्स, मुख्य रूप से धान बोया जाता है, देखिए जून जुलाई जुलाई में बोया जाता है, तो खरीफ फसल का उदाहरण हो गया। और रबी फसल में आपका हो गया गेहूँ हो गया, चना हो गया, सरसों हो गया। तो यहाँ पूछा जाए भारत में खरीफ फसल का मौसम जुलाई से अक्टूबर तक। अगला सवाल को देखिए, जैव मंडल में रासायनिक पोषकों का चक्रण होता है किसके द्वारा? ये अच्छा सवाल है बासठ का। तो देखिए जल के द्वारा, भूमि के, सभी के द्वारा होता है। जैव मंडल में रासायनिक पोषकों पोषकों का चक्रण किसके द्वारा होता है? ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। सवाल नंबर तिरसठ को देखिए, प्रोटीन संश्लेषण होता है कहाँ होता है? तिरसठ नंबर सवाल का right answer option number ribosome को, राइबोसोम को प्रोटीन का फैक्ट्री भी कहा जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया का ऊर्जा गृह कहा जाता है, और लाइसोसोम को आत्महत्या की थैली कहा जाता है। तिरसठ का right answer option number A हो जाएगा। सवाल नंबर चौंसठ को देखिए फ्रेंड्स की खाद्य श्रृंखला में उत्पादक प्रकाश, खाद्य श्रृंखला में उत्पादक प्रकाश यानी सौर ऊर्जा को बदलते हैं। देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है। चौंसठ का क्या करते हैं, तो खाद्य श्रृंखला में जो उत्पादक होते हैं वो प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदल देते हैं। अब देखिए खाद्य श्रृंखला में उत्पादक किसे कहेंगे, तो जितने भी हरे हरे वनस्पति हैं, जितने भी हरे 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 वनस्पति हैं सभी को हम लोग क्या कहेंगे, उत्पादक कहेंगे, ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिएगा। पेड़ पौधे क्या करते हैं, तो सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदल देते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला फ्रेंड्स टू फोर डी है, क्या है पैंसठ का, पैंसठ का राइट है, एक खरपतवार नाशक है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। सवाल नंबर छियासठ के देखिए, पुनरुद्भवन की विशेष क्षमता पाई जाती है, पुनरुद्भवन का विशेष क्षमता किसमें पाई जाती है? छियासठ नंबर सवाल का राइट आंसर पॉरीफेरा में पाया जाता है, बी इसका करेक्ट आंसर होगा। सवाल नंबर सड़सठ को देखिए, ये बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट सवाल है। आहार श्रृंखला में मौजूद मेढक, टिड्डा, घास और सांप में यदि घास प्रथम पोषी स्तर पर है तो तृतीय पोषी स्तर पर क्या होगा? बहुत अच्छा सवाल है फ्रेंड्स। घास को प्रथम पर रखा है तो घास को प्रथम पर रखा है तो घास को कौन खाएगा? टिड्डा खाएगा। तो टिड्डा खाएगा तो हो गया वो आपका उपभोक्ता, प्रथम उपभोक्ता दूसरे स्थान पर। टिड्डा को कौन खा जाएगा? मेढक खा जाएगा। मेढक हो जाएगा कितना? तृतीय स्थान पर। तो पूछा जा रहा है क्या है तृतीय पोषी स्तर पर, तो कौन हो जाएगा? मेढक हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सड़सठ का एक करेक्ट आंसर होगा। और मेढक को सांप खा जाएगा तो चतुर्थ स्तर पर हो जाएगा। समझ गए फ्रेंड्स। देखिए आहार श्रृंखला में पेड़ पौधे जो भी होते हैं, हरे वनस्पति, वो सभी क्या होता है, घास जैसे सब हो गया, उत्पादक हो गए, ठीक है, प्रथम श्रेणी के पोषी स्तर हो गए। और उसको जो खाते हैं जो प्रथम उपभोक्ता, जैसे कि टिड्डा फटिंगा होगा जो प्रथम उपभोक्ता, अब फटिंगा को मेढक खा गया द्वितीय उपभोक्ता, और उसको खा गया आप, आपका सांप खा गया तृतीय उपभोक्ता, और फिर उसको खा गया फ्रेंड्स, तो इसी तरह से बढ़ता जाता है आहार श्रृंखला, ठीक है। तो यहाँ पर मेढक है जो तृतीय स्तर पर आ जाएगा ना, सड़सठ का right answer option number A हो गया। सवाल नंबर अड़सठ को देखिए फ्रेंड्स कि दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी में घटी भोपाल गैस दुर्घटना में किस जहरीली गैस का रिसाव हुआ था? तो सभी को पता है मिथाइल आइसोसाइनाइड का हुआ था ना। ऑप्शन नंबर अड़सठ का बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। डेट याद रखिएगा, कभी कभी पूछा जाता है, उन्नीस सौ चौरासी में घटना घटी थी। उनहत्तर नंबर सवाल को देखिए, एक खाद्य श्रृंखला के कुछ कुछ ही चरण होते हैं, एक खाद्य श्रृंखला के कुछ ही चरण होते हैं क्योंकि हर चरण पर ऊर्जा क्या होता है। उनहत्तर नंबर सवाल का तो हर चरण पर ऊर्जा का स्तर क्या होता है, घटती जाते हैं। ऑप्शन नंबर ए देखिए अच्छा सवाल है। सत्तर नंबर सवाल को कैक्टस में पाए जाने वाले अनुकूलन है, ये भी सवाल देखिए अभी भी रिपीट होता है, आजकल भी होता है। सत्तर का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, जो कैक्टस होता है उसमें पर्णाभ पर्व एवं पर्णशूल होता है, ठीक है। नागफनी में भी वैसा ही होता है फ्रेंड्स, ये सवाल शायद पूछा गया था पर्णपाभ स्तंभ के बारे में, ठीक है। तो कैक्टस में पाए जाने वाला अनुकूलन क्या होता है, तो इसका राइट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी, सत्तर का सी हो गया। इकहत्तर नंबर सवाल को देखिए, आपतन का कोण इनके बीच का कान कोण होता है, इनके बीच का होता है, तो राइट आंसर इकहत्तर का सी हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। सतह पर अभिलंब तथा आपतित किरण, आपतन का कोण इनके बीच का कोण होता है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो गया, इकहत्तर हो गया फ्रेंड्स। चलिए सवाल नंबर बहत्तर को देखते हैं। सवाल नंबर बहत्तर, इकहत्तर हो गया फ्रेंड्स, इकहत्तर के बाद बहत्तर यहाँ है। सवाल नंबर बहत्तर आपका प्रत्यावर्ती धारा में क्या होता है। बहत्तर नंबर सवाल का right answer option number C होगा फ्रेंड्स। धारा की दिशा और धारा का मान दोनों बदलते हैं, जो प्रत्यावर्ती धारा होता है उसमें धारा का दिशा और धारा का मान दोनों बदलते हैं। अच्छा सवाल है। अगला है फ्रेंड्स आपका विभिन्न रंगों के समूह को क्या कहते हैं, तो वर्ण पट्टी भी कहा जाता है। तिहत्तर का right answer option number A हो जाएगा। अगला सवाल आपका दिए गए ग्राफ से त्वरण का मान है, त्वरण का कह रहा है तो, तो इसका इसके अनुसार से राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी शून्य हो जाएगा फ्रेंड्स। दिए गए ग्राफ में त्वरण का मान क्या होगा, तो शून्य होगा ऑप्शन नंबर सी। तो इस टाइप का सवाल देखिए आपका 2013 में फायरमैन में पूछा गया था फ्रेंड्स। तो इसी टाइप का अभी टेंथ लेवल का सिलेबस कर दिया गया है, तो क्वेश्चन इसी टाइप लेवल का रहेगा, थोड़ा सा रहेगा मॉडरेट रहेगा, मतलब थोड़ा सा क्वेश्चन घुमाया रहेगा, यानी कि अब बेसिक कॉन्सेप्ट आपका क्लियर रहेगा तो आप आराम से अच्छा करके आ सकते हैं। पचहत्तर नंबर सवाल का है आपका कि अश्व यदि एकाएक चलना प्रारंभ कर दे तो अश्वरोही के पीछे की तरफ गिरने का आशंका का कारण क्या है, तो इसमें आपका विश्राम जड़, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर होगा। छिहत्तर नंबर सवाल को देखिए, किसी प्रतिरोध से प्रवाहित होने वाला विद्युत धारा के कारण उत्पन्न ऊष्मा, ये बहुत अच्छा सवाल है। छिहत्तर का किसी प्रतिरोध से प्रवाहित होने वाले विद्युत धारा के कारण उत्पन्न ऊष्मा विद्युत धारा के वर्ग के समानुपाती होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा छिहत्तर का। सतहत्तर नंबर सवाल को देखिए, ये आपका प्रकाश की एक किरण एक माध्यम से जिसका अपवर्तनांक कितना से चलकर दूसरे माध्यम अपवर्तनांक कितना है में प्रवेश करती है, अगर आपतन कोण आई है तथा अप, अपवर्तन कोण आर हो तो साइन आई बटा साइन आर का मान क्या होगा। ठीक है, न्यूमेरिकल सतहत्तर का जो right answer option number B दे रहा है फ्रेंड्स। ठीक है, सवाल नंबर अठहत्तर को देखिए, दोनों द्रव्यमानों के बीच गुरुत्वाकर्षण बल का मान होगा कितना होगा फ्रेंड्स। अठहत्तर नंबर सवाल का करेक्ट आंसर मैं बता देता हूँ। अठहत्तर का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा जी बटा टू न्यूटन। सेवेंटी नाइन को देखें, कह रहा है कि कोई स्थिर बल किसी वस्तु पर सौ सेकेंड के लिए काम कर रहा है जो वेग का मान अठारह किलोमीटर प्रति घंटा से छत्तीस किलोमीटर घंटा कर देता है, बल का मान क्या होगा। इसका न्यूमेरिकल है फ्रेंड्स, इसका सोल्व करके देखिएगा। सेवेंटी नाइन का right answer option number D होगा, इतना आंसर आएगा। ठीक है, जीरो दशमलव टू फाइव न्यूटन। सेवेंटी नाइन हो गया फ्रेंड्स। अब मैथ का जो ज़्यादा हार्ड हार्ड क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है फ्रेंड्स, इसमें देखिए आपका है जब दो समानांतर तारों से एक ही दिशा में विद्युत, जब दो समानांतर तारों से एक ही दिशा में विद्युत प्रवाहित हो तो क्या होता है। अस्सी का correct answer option number A होगा, वे एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, किस टाइप का क्वेश्चन आपको बिहार पुलिस फायरमैन में पूछा गया था, इससे आपको बहुत हिंट्स मिलेगा। इसी तरह से आपको तैयारी करना है, लेकिन थोड़ा सा डीपली बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर करके पढ़िएगा। क्वेश्चन हूबहू आजकल नहीं पूछा जाता है, क्वेश्चन मिलता जुलता रहेगा, उसको घुमाया हुआ रहेगा। राइट आंसर अस्सी का ए हो गया। इक्यासी नंबर सवाल है आपका फ्रेंड्स, आपका मैथ से द्विघात समीकरण के मूल्यों का योग एवं गुणनफल के क्रमशः छः और तीन है तो समीकरण क्या होगा। इक्यासी का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, उसी तरह से आपका फ्रेंड्स आपके बिरासी नंबर सवाल ये मैथ से है। ठीक है फ्रेंड्स, तो सिंपल सिंपल ही मैथ रहेगा, इसको आप लोग देख लीजिएगा। जो आप प्रैक्टिस कर रहे हैं मैथ फ्रेंड्स उसी हिसाब से आपका ये सोल्व हो जाएगा, बहुत ज़्यादा टफ नहीं है। इसके लिए स्पेशल मैं वीडियो में बताऊंगा फ्रेंड्स इसका सिलेबस के अनुसार से मैथ का। अब देखिए नब्बे नंबर सवाल से भी मैथ है फ्रेंड्स, ये सब सिंपल सिंपल सवाल है, इसको चाहिएगा तो आराम से आप सोल्व कर सकते हैं। ठीक है, सवाल नंबर जैसे देखिए नब्बे का है, तो नब्बे का क्या कर रहा है, एक व्यापारी ने किसी वस्तु को बीस प्रतिशत की हानि पर बेच देता है। ठीक है, कितना की हानि पर बेच देता है, तो बीस प्रतिशत की हानि पर आपको बेच देता है। कितना पर बेचता है फ्रेंड्स, तो बीस परसेंट की हानि बेच देता है। यदि उसने उस वस्तु को सौ रुपया अधिक में बेचा होता तो उसे पाँच प्रतिशत का लाभ होता, वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा। सिंपल सा प्रश्न है। देखिए फ्रेंड्स, कहता है एक व्यापारी ने किसी वस्तु को बीस परसेंट हानि पर बेच देता है, माना कि क्रय मूल्य कितना एक्स है, तो बीस प्रतिशत हानि पर बेचता है ना, तो कितना होगा एक्स इंटू अस्सी बटा कितना हो जाएगा हंड्रेड हो जाएगा। अब प्रश्न अनुसार क्या कह रहा है कि यदि उसको सौ रुपया अधिक पर बेचता, यानी सौ रुपया अधिक पर बेचता तो कितना का लाभ होता, पाँच प्रतिशत का लाभ होता, तो इतना इक्वल टू कितना हो जाएगा एक सौ X into sorry x into कितना, एक सौ पाँच, एक सौ पाँच बटा कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा। देखिए इक्वेशन बन गया, इस तरह से आपका सोल्व हो जाएगा। इसे कर रहा था फ्रेंड्स आपके एक्स इंटू कितना, बीस परसेंट हानि हो रहा है ना, तो इतना हो गया, और सौ रुपया अधिक पर बेचता, ठीक है, ये तो विक्रय मूल्य इसका हुआ, बीस परसेंट हानि पर हुआ तो, और कह रहा है सौ रुपया अधिक पर बेचता, सौ रुपया अधिक पर बेचता तो लाभ कितना होता, तो लाभ इतना इक्वेशन हो जाएगा ना, एक सौ पाँच और बटा कितना हो जाएगा, हंड्रेड। अब इसको सोल्व करिएगा फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर आ जाएगा। तो मैथ है जो सिंपल सिंपल ही पूछा जाता है, जो आप प्रैक्टिस कर रहे हैं वही इसके लिए काफ़ी है। राइट आंसर नब्बे का हो जाएगा, हल करिएगा तो चार सौ आएगा, ठीक है। अब सवाल नंबर इक्यानवे को देखिए, नाभिकीय रिएक्टर में कौन सी ऊर्जा उत्पन्न होती है, इक्यानवे नंबर सवाल का, तो इसमें तो सभी जानते होंगे नाभिकीय ऊर्जा होता होगा। इक्यानवे का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नाभिकीय रिएक्टर में कौन सा ऊर्जा उत्पन्न होती है, तो आपका एक नाभिकीय ऊर्जा, नाभिकीय रिएक्टर में कौन सा ऊर्जा उत्पन्न होती है, तो आपका नाभिकीय ऊर्जा। अगला सवाल आपके आंसर, बायोगैस के अवयव कौन कौन है, तो बायोगैस का अवयव हो जाएगा बानवे नंबर सवाल का right answer option number A हो जाएगा, ठीक है, यानी कि मीथेन हो जाएगा, हाइड्रोजन एवं carbon dioxide, option number A बानवे का राइट आंसर होगा। तिरानवे नंबर सवाल है न्यूक्लियॉन, ठीक है, न्यूक्लियॉन का मान कितना होता है, तो इसमें क्या न्यूट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या के बराबर होता है ना। तिरानवे नंबर सवाल का right answer option number D हो जाएगा। फिर आपका फिर हाँ फिर चौरानवे नंबर सवाल को देखिए, चौरानवे नंबर सवाल है निम्नलिखित अभिक्रिया में, ठीक है, तो इसमें है friends hydri hydrogen sulphide, hydrogen sulphide plus क्या क्लोरीन है, तो इस अभिक्रिया में क्या कर रहा है, तो इस अभिक्रिया में जो क्लोरीन है जो हाइड्रोजन सल्फाइड से हाइड्रोजन को क्या कर रहा है, अलग कर रहा है, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा, क्लोरीन ऑक्सीकारक की तरह व्यवहार कर रहा है। चौरानवे का right answer option number A हो जाएगा। सवाल नंबर पंचानवे की देखिए, नाइट्रोजन गैस के अणु में निम्नलिखित आबंध होते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। पंचानवे का राइट आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, इसमें तो आपका कितना होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पंचानवे का डी हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स, पंचानवे का राइट आंसर त्रिसहसंयोगी होता है। पंचानवे नंबर सवाल का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नाइट्रोजन गैस के अणु में निम्नलिखित आबंध होते हैं तो त्रिसहसंयोजी होते हैं, पंचानवे का डी हो जाएगा। छियानवे नंबर सवाल को देखें, करा इस अभिक्रिया में, ठीक है, किसका ऑक्सीकरण हो रहा है, तो छियानवे नंबर सवाल का जो हो जाएगा फ्रेंड्स एल्युमिनियम का ऑक्सीकरण हो रहा है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। ब्यूटेन तथा आइसोब्यूटेन क्या है, तो देखिए ब्यूटेन तथा आइसोब्यूटेन क्या होता है, समावयव होता है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। संतानवे का। अंठानवे नंबर सवाल को देखिए, अंठानवे नंबर सवाल आपका क्या है, अंठानवे नंबर सवाल आपका है फ्रेंड्स कि एक विलयन जिसका पीएच थ्री है तो उस विलयन में OH की सांद्रता क्या होगी, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर अंठानवे का ए हो जाएगा। अगला सवाल है, एक इलेक्ट्रॉन का भार एक इलेक्ट्रॉन का भार एवं आवेश है। ये तो सिंपल है फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर क्या होगा? निन्यानवे का आपका सी हो जाएगा ना, एक बटा आठ अठारह सौ अड़तीसवां प्रोटॉन का भार तथा ऋण आवेश। तो इसका जो निन्यानवे का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। सौ नंबर सवाल क्या है फ्रेंड्स कि ग्रेफाइट का पेंसिल में प्रयोग किया जाता है क्योंकि यह कागज़ पर चिन्हित चिन्ह अंकित कर सकता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। तो ये रहा फ्रेंड्स आपका 2013 में बिहार पुलिस फायरमैन का solution था। देखिए क्वेश्चन का लेवल कितना अच्छा था। तो अब है जो इतना हल्का नहीं पूछेगा फ्रेंड्स, थोड़ा सा टेंडर क्वेश्चन रहेगा क्योंकि 2013 और अब बहुत का डिफरेंट हो गया, सात आठ साल का हो गया है। तो क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा हाई रहेगा, लेकिन रहेगा मैट्रिक लेवल का। अब मैट्रिक लेवल का रहेगा फ्रेंड्स, जिनका बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा वो अच्छा से सोल्व करके आएंगे, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, क्लास आप लोग को शुरू हो गया है फायरमैन का, आप लोग हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा और लाइव क्लास में आप लोग जरूर जुड़िएगा फ्रेंड्स। आज साढ़े आठ बजे मैं कुछ प्रश्नों के साथ में लाइव क्लास में आपसे जुड़ूंगा साढ़े आठ बजे, तो आप लोग लाइव क्लास में भी आप लोग जरूर जुड़िएगा। चलिए तो नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।